वंदे मात्रम दोस्तों, हमने हमारे अगले वीडियो लेक्षर में हमारा जो व्याक्राण का या तो ग्रावर का तो महत्व पुण टोपिक था शब्द सम्रचना यानि कि उप्षर्द द्वारा नए शब्द गाले मारके से गिया जाता है प्रतिये के त्वारा नए शब्द के से बदते हैं और उसके कई बेद जो कुरुप्रति के बेद थे तधित प्रति के बेद थे उन सारी बातों को हमने अगले वीडियो लेक्षर तक है जो हमारा पुराणों की का अभियास हमने कर लिया है तो आज इसे वीडियो लेक्षर में दोस्तों हम हमारी नवी कख्या की जो हिंदी की किताब है जिसमें पहला जेक्टर यानि कि जेक्टर नबर एफ आराधना जो साहित के प्रकार के दरफ्टे से एक प्राथना काविया है या तो प्राथना की जिए तो सबसे बेले दोस्तों में पता होना चाहिए कि आराधना क्या होता है आराधना यानि कि पुजा इश्वर के प्रते की जाने वाली जो पुजा प्राथना जा तो पासना जिसे कहीं सारे शब्दों का हम प्रयोग यहां पर कर समते हैं तो यह आराधना एक प्राथना जीत है और जिसके रजियता मराधी गवी वसंद बापत है यानि कि यह प्राथना जीत जो मराधी गवी वसंद बापत का एक अनुवादित का विया हमारी कख्षा में यानि कि हमारे सिलेबस में आराधना साहित्य के सुरूप में यानि कि आराधना शिर्षक अंतरगर यहां पर दिया गिए तो प्रस्तुत कवीता में यानि कि इस कवीता में हमारे जिस मराधी वरिष्ठ साहित्य का या तो कवी वसंद बापत की एक मराधी रचना है और इसका हिंदी भाषा में अनुवाद या तो भाषांतर किया गया इस कवीता में कहा गया है कि मानुता और बंदूता के प्रति प्रेम की सच्छी पुजा है कि मानुता के प्रति, बंदूता के प्रति, बायचारा के प्रति जो रखा गया भाव वही हमारे जिवन में प्रकास है सच्छी पुजा है या सच्छी आराधना है मनुस्य के अपने जो आपसी भेदवाव है वह समावत होने चाहिए और लोगों में लोग और भेरवाव ना रहे राद देश ना रहे, इश्या बाव ना रहे सब एक दुसरी के साथ प्रेम पुर्वक ना जो प्रेम पुर्वक का विहवार करे और सब में सहयों की या तो सहकार की भावना हो लोग एक दुसरे का दुख महसूस करे अपनी समेदना प्रकट करे इस प्रकार का इस स्विता में तभी ने सत्य शीव को सुनगा जो विश्यो मदूर्वक की भावना व्याम करें जो सत्यम शीवम सुन्दरव दोस्तों हमें सुनाये थे जो सत्य है वा सीव है और सीव है वा सुन्दर है इस एक सुन्दर विश्यो मंदूर्वक की भावना प्रस्तुत आराजना कावय में प्रगट की गई तो यहां पर जो विश्यो मंदूर्वक के से प्रगट को लोग ही दूसरों के साथ आपस आपस में भावना से प्रगट जूड़े थे अजल दोस्तों देख सकते हैं कि जगत में समाज में तो सथार में एक दुसरों के साथ ज्याति जाती पाती के नाम पर वर्ह वेल के नाम पर धर्म के नाम पर के प्रकार के वेदवाओं हमें दिखाए लेते हैं लोगों आपस आपस में विश्व के साथ जगड़ते हैं, लड़ाय करते हैं, परिणाम शुरो विश्व में, जगद में अश्यान की बेदा होती है, तो इन सभी बाबतों को, इन सभी बातों को मिटाने के लिए यहां पर विश्व बंदूत्व की भ कभी ने प्रकट करके हमें प्रकार से इसी प्रेना देने का प्रयास किया गया है, कि भी हम भी एक दूसरे के साथ बाहिचारे के साथ रहें, एक दूसरों के साथ सहिकार्ज की भावना से रहें, एक दूसरों के दुख को समझें और मैसूश करें, और दूसरों को हम किसी न दोस्तों इस कवीटा हैं यहां पर आप लोग स्क्रीन पर पूरी तरह से देख सकते हैं, उसका आवाज, उसकी सरग, भाषा में हम समझ यहां पर आपके सामने प्रस्तूत करते जाएंगे और इस कवीटा के जो महत्वपून शब्द, यानि कि जो महत्वपून शब्दार से और यहां पर लिख दिये जिसके अतान पर हम इस कवीटा को पते जो गया कले। विवसत बापत थ्यात नाम करी है, आपका जत्म महाराष्ट के 17 जिले के करार धामत गाम में हुआ था, पूने आपकी कर्म गुमी है, राष्ट्र सेवादल में आप अग्रणी रहे, व्यावसाई से आप प्राज्यापा के, आपके कावियों में राष्ट्र पक्ति समाज जा काविकारण यह व्यावसाई समय जना यह व्यक्ता हुई है, शेतु, बिजली, सकीना, अक्रावी, ग्यारणी दिशा, तेजसी आपकी रसना है, तो इस प्रकार पिजो संचेप परिसाई जो अब अब प्रस्टुत कविता को यहाँ पर स्टेंग पर देखकर उसका आवाद समझेंगों, तो काविकारण दोस्तों देखें, देह मंदिर, चीत मंदिर एक ही रेप राजना, सत्य सुन्दर मांगल यकी नित्यों आराजना, जिसे कि देह मंदिर, चीत मंदिर, दोस्तों, देह मंदिर, तो मन रुपी मंदिर, प्राधना यहां कि आराधना बुजान निवेदर सत्य सुंदर मांजल्य की नित्य हो आराधना तो यहां पर फ्रस्टुत पंक्ति के माधियम से कभी हमें कहना करते कि क्या कहेते कि कभी कहेते हैं कि मेरी यही प्राधना है कि शरीर और मन से सत्य से और सुंदर की आराधना हो लोग सचा है की मार्ण पर चलें और उनके मन में सुंदर विचार और सब एक दुसरों के इत्की बात सुचे एक दुसरे के अच्छे की कामना करें सभी के मन में सुन्दर विचार आए, सभी सत्य सुन्दर और सीव की आराजना आतर है। जैसा प्रस्तुत दो पंक्ती में हमें इस प्रकासे कभी केते हैं, भी से एक बार दोगराते हैं, कि भी कभी केते हैं कि मेरी यही प्राधना है कि सरीर और मन से सत्य सुन्दर और या तो सत्य सिवर सुंदर की आराधना हो लोग सचाय के राष्टे पर चले लोग सचाय के मार्ण पर चले उनके मन में सुंदर विचार आए और सब एक दुष्रों के साथ या तो सब एक दुष्रे के हेत की बार तो इसी प्रकार से आगे कमे के हेत दुखिया रोका दुख जाये यही मन कामना वेधना को परक पाने जगाये समवेधना दुर्ब लोग के रक्षनार थे तो उसकी पुसाधना दुखिया यानि कि आज हम देखते कि जगत में कई यसे जो पीडित लोग है जो दुखी लोग है और उनका दुख नश्टव होजा यसी कई की मन कामना वेधना दुर्ब लोग के रक्षान थे दुर्ब यानि कि कमजोर में अपनिक है दुर्ब लोग जो कमजोर लोग है उसके रक्षा के लिए रक्षा के लिए क्या के थे रक्षणार थे पौरूस की साधना पौरूस यानि कि मर्दान थे कि जो हमारी मर्दान जी है वह दुर्बन लोग है कमजोर लोग है उसके रक्षन के लिए हमारी ताकत हमारी शक्ति या को हमारी मर्दान जी का में उप्यूग करना साहिए यानि कि फिर से दोस्तों इसको उप्यूग करते हैं कि दुखी लोगों को दुख से चुटकारा मिले और लोग एक दुश्रों की पीडा को समझे लोग एक दुश्रों की वेदना पर अनुभू करें मेसूश करें दुर्बनों की रक्षा के लिए शक्ति और साहस का उप्यू हमारी शक्ति अगर हमारे साहस का उप्यों उप्यों हमें करना है पर किसी को डराने के लिए नहीं किसी को धंकाने के लिए नहीं पर तो कमजोर लोगे गरेब लोगे पिडिक लोगे कमजोर लोगे उन सभी लोगों के रक्षा के लिए उसकी सहायका के लिए हमारी शक्ति का प्राजर्शन होना चाहिए अर्थार दोस्तों गुज्रादे में मिस्पतार पेडिक में कभी प्राथना करें से कि दुखी लोगों ने दुख मांची शुटकार उप्राव मले और लोगों एक दिजानी पिरा है समझे अको तो यह अनुभम करें और दुर्बलोना रक्षन मा नव तेज हो अंतरंग की भावना तो अंतरंग यानि की जीवन में नव तेज हो नव तेज यानि की नया प्रकास और अंतरंग में हो भावना तो अंतरंग यानि की जो हमारा अंतरंग पराव अमारा रदय हमारे रदय की भावना या को हमारा मन और सुन्दर ता की आश हो म मानव ताकी हो उपासना, शोरिय पावे, देलिय पावे, यह ही अभ्यातना, अभ्यातनायम की प्रातना तो यहां पर कभी कहते हैं कि में सब के जीवन में नया प्रकास हो, नयी चेतना हो सब के ज tääवन में नया प्रकास हो नए चेतना हो, सब के रदे में सुन्दर भाउनाए हो। सब के बंन में सुन्दर आशाक हो, क्या कहते हैं सुन्दर ता कि आश हो। यानि कि सबके मन में सुन्दर आशा है, जो रभा सुतार आपने जो देर कराम उसे समझ सकते हैं, कि सबके मन में सुन्दर था कि आज और सब मानवता की पुजा करें, सभी लोग मानवता की पुजा करें, सभी लोग शोरिय और देरिय प्राप्ता करें, यानि कि सभी लोग और धरिये प्रापते करें। यह कि मेरी प्राहतना है। जोस्तों एक्नम सरल्वातिक जीवन में दालाते हो। आंतरशाह ही भाहतने है यह कि सबैटमक के जीवन में यह प्रकार से नएा थेश हो, नाइचिन्य जयतना हो। सबके रगे में सुन्दर भावनाये हो, सबके मन में सुन्दर आशाये हो, और मानुका के सभी रोग उजा करें, सभी रोग शर्यम और धेर्यम आए, येसी मेरी इश्वर शर्का था उसके बाद दोस्तों अंत में बहतो, भेद सभी अस्त होए, भेद और वासना, भेद, तो दोस्तों भेद क्या क्या हो सकते हैं? कि में सभी प्रकार के बेद, चाहे वह वर्ण भेद हो, जाती पाती के बेद हो, अमेरी गरीबी के बेद हो, चोते बड़े को बेद हो, यानि कि सभी प्रकार के जो ये भेद है, वह नश्ट हो, यानि कि अस्ट हो, बेरभाव वासना, वासना, कामना, इच्छा, वह नश्ट ह जो मुक्तक मुचाहे एक ही मनुदा की कामना है, मानौ की एक्ता की बोलना मुदा करो, यानि कि तभी ये मानौ समाज की एक्ता है, मानौ समाज की एक्ता की भावना है, वह कामना है, ये सफलता प्रापना है, यानि कि कभी की चाहिए कि मनुस्य के मनुस्य के मनुस्य के बीच जो सारे बेदवाव, उसके साथ साथ किसी के प्रती दुष्मना वड़ता हो। यह तो किसी भी लोगों को किसी के प्रती दुष्मन दिकाया तो शत्रुता का बावता हो। और लोगों की सभी प्रतार की जो पूरी इचाय है वह सवावता हो। नश्ट हो। सभी मनुसिया एकता का अनुभाव करें। क्या के के कभी। कि मैं मानुभों की एकता की पूर्ण हो कल्मना है। कि सभी मनुस्य एकता की इच्छा करें और हम स्वतंत्रता और बंदोता की कामना करतें, मत हम चाहे हमें यहीं बंदोता की कामना करतें, तभी कि वे हम स्वतंत्रता और बंदोता, मुक्त यानि की आजाती, स्वतंत्रता की हम बंदोता की कामना करतें, तो इस्य प्रकार जबी लोग एकता के अलुबबो को नैसोंस करें और इस स्वतंत्रता से हमारी बंदूरपव की भावना वह कामना है, वह ही चाहिए वह पूरा होगी, यानिकि मुटत हम चाहिए पीदि बंदूरपव कामना है. अगर हम आजाद होंगे, हम स्वतंत्र होंगे, तभी हम स्वतंत्रता की आजादी की हमारी जो कामना है, वह हम पूरा होगे. और जिसें गुजराती में सलगना से समझे, तो कभी नी इचा से कि मनुस्य मनुस्य वच्षे नाजे तमाम प्रकार नाजे भेदबाव से बदा दूर थे जाए, और कोई-कोईली साथ दुश्मनावन ना होय, और लोकों ने खराम भावनाव से नष्ट थे जाए, और सव अनुबव करें और आपने स्वतंत्रताने भाहिचाराने कामनागरी शेचिकरी ने बसु देयो कुटुम काओ, और थार दोस्तो विष्व एक उटुम की भावना, तब हमारी पूरी होगी, और ये जगत एक परिवार के भाव से, ये तो परिवार भावना की दर्श्की से जगत के, सभी प्रकार के जो भेरवाव, रागत्वेश, इस्वावा नश्ट हो जागी, और तभी इस जगत में, इस विष्व में प्रकार से शांती की स्थाफना होगी, शांती कामें, सभी मनुसियों होगी, तो इसी प्रकार से दोस्तों, एक सुन्दर विचार, इसो प् प्रस्तूत कविका में कवी ने हमारे सामने प्रस्तूत किये। तो यहां पर इसो एक फूटा सा हमारा काविय, आराजना, जो एक प्राजना काविय के उप में कवी ने अपने सुन्दर विचार हमारे जीवन में, प्रेना स्ट्रोथ बने ऐसे सुन्दर विचार इसमें वनित किये जिसको हमने हमारे सरण भाशामों से समझने का प्रियास किया। और उसके बार तो स्वाजिय के कुछ जो एक एक वाक्ते वाले जो हेतूलक्सी प्रस्तूत से से हम कहते हैं वह भी यहां पर देगे। जिसके बारे में भी हम यहां पर थोड़ी सर्चा करें वह उसके बात जो हिस्तार वोकत के प्रस्ता है वह हम PDF-I.N.K. सबूद में आपके वह बेज कर आपको बेजिए तो यहां पर उस चोटे संशिक प्रस्ता एक दो वाक्य में इस प्रकार के प्रस्ता में जो उसे जाते हैं जिसमें पहला सवाद है कि निम्न लिखित प्रस्तों के उत्तर एक वाक्य में लिख्यू पहला सवाद है कभी नित्य केशी आराधना चाहते हैं क्या करते है कि पहले कभी केशी नित्य आराधना चाहते हैं इसके बाद दूसरा सवाल है कभी किसकी मनों का प्रस्तों चाहते हैं तो हम बताएंगे कि कभी एसांस आते है कि दुखी लोगों दुखों से मुक्त हों दुखी लोगों दुखों से मुक्त हों ऐसी कभी की मनों का प्रस्तों है तो मन की इच्छा है तिसरा सवाल है कभी दुखों लोगों के रक्षनार किसकी साधना चाहते हैं वह कहते हैं कहें कि कभी दुखों लोगों के रक्षनार पाउरूस की साधना चाहते हैं यानिकि शक्ति की ताकत की साधना चाहते हैं वह किसके लिए दूर्बलों के रख्षा के लिए, यानि कि कमजोर लोगों की रख्षा के लिए, जो ताकतवर लोगे, जो सक्तिशाले लोगे, वह उसकी रख्षा करें। या तो नव चेतना जगा है, नव चेतना आये, इसी कभी की अभ्यर्थना है, तो कभी अभ्यर्थना करते हैं। और पाच्वा अंतिम सवाल है, कभी केसी बंदूता की कामना करते हैं। तो कहें के, कभी कभी येसी बंदूता की प्रात्ना करते हैं। सब स्वतंत्र होकर, सब आजाद होकर भी वायचारे की बंदूता की कामना है। उसके बाद दोस्तों, दूसरा प्रस्ण है निमनलिकित प्रस्णों के उतर दीजिए जो आपने कभीता का जो भावार्थ, समझा उसके आधार पर आप इस प्रस्णों के उतर, पता है। तो दोस्तो आशय क्या है, आशय यालि की भावार्थ, जिस प्रकार अमने प्रस्तुत पंतियों का भावार्थ आपके समने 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 प उसके बाद तीसरा सवाल है काविया पंक्तियों को पूर्ण कीजिए, जो दो काविया पंक्तिया यहां पर दी गए, उसका हमें उसे पूर्णा करना है और हमारी परिक्षा में यह काविया पंक्तिया, जो पज्यवभाग में दो मार्स में यह काविया पंक्तिया पूर्णा क विरुदार छी शimpन लिह ए तो यहां पर कुछ ग पर लिखा एक प्रty लॉके ताह草 जैब कि रेला है कि विपिगान पॉब से तो पिचेंग। यह विए ओो जिए तो जिए उएल इए तो खब पुछानन पिए एसा सेए पिए्टॉ उए विए पुछान पुछान फस वा फप व्को सो लिए प्सित्वान फिए ग्तंस कर दो दूसरा है जीवन, किसरा शुद्धा है संत्य, सोथा शुद्धा है सुन्दर, पास्रा है औस्तम. दोस्तों इसी प्रकार यहां पर विलों शुद्धा सरा में दूपतो, सुख, जीवन तो, पुर्थी, सत्या, असत्या, सुन्दर, तो क्या कहेंगे और सुन्दर नहीं कहेंगे पर तो उसे कुरू कहेंगे, क्या कहेंगे हैं। असत्या, क्या कहेंगे हैं। इसी प्रकार से यहां पर कुछ सा प्रशन जो दिये गए हैं। दुरूबल तो सबल, मानाओ तो दानाओ। अरिपना विलों शंद जे नित्रों सानल से तो आरिके देए। यहां आपको चैप्टर नंबर बेलू आराजना जे अपने संपुन रिते विध्यार्ची मित्रों अपने कोण करिये सी तेमर्च आविडियो लेक्शन नी साचे तमने पेलू काविये से आराजना यहां स्टड़ी मट्रियल से यह पड़ तमने मुकले आप्पामभाव से जे रिते में तमने अगावना भी व्याकरन वक्ते सुचना भी है मुझा के व्याकरन ने लेखन विभाग माटे नो एक चोप्रों तमने अलग बनाव से ते विजिते यह पड़ा पाखिय प्रिष्टर नी राप्पामाविला से कवीता वो ने पाहिते के गधिया ने पज् से के शेफ्टर ने मुझा ने जाव शबता से शेफ्टर मी सच साथे यह पसी तो टरीफ ने उखल को अवसे ज्यामाविला आव जिते श्वाफिया पाखिय पुषघ ने अप्रिक्षी मुझा से लिच्चा उने ने इंदे मारी पाही ने ब्स्त प्रिक्षी ने कि किल रищ और के अंत झाल को यूिय और में अज्जक्ति आमारे कर्से में ने इाल है